नमस्कार, मैं आनंद कुमार, Gurukul Anand Academy के ऑनलाइन परिवार में आप सबका स्वागत करता हूँ। मेरे दोस्त, कैसे हैं आप सब? मुझे पता है आपके मैसेज, आपके कॉल देख के मुझे पता है कि आप बिल्कुल अच्छे नहीं हैं इस समय और बहुत परेशान हैं। मैं आपकी भावनाओं को समझता हूँ। उसके दो कारण हैं। पिछले पाँच सात दिन से मेरी तरफ से कोई वीडियो नहीं आ रहा था। एक तो ये आपके डिमोटिवेशन का कारण था, दूसरा रिजल्ट नहीं आ रहा है। ये आप लोगों के लिए एक बड़ी चिंता की बात है और मैं भी इस बात को लेकर चिंतित हूँ। आज जो मेरा उद्देश्य है, मेरा मुद्दा है, जो भी है, मैं सबसे पहले रिजल्ट पे बात करूंगा। उसके बाद आज 24 तारीख थी, कोर्ट केस में क्या हुआ उस पर बात करूंगा और पाँच दिन से वीडियो क्यों नहीं आ रहा था उस पर ही बात करूंगा और कई सारी चीज़ें बात करने वाला हूं मैं। यदि आप नए हैं तो उनको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें ताकि हर व्यक्ति तक जानकारी पहुंचे। और आज मैं जो बात करने वाला हूं आपसे वो पॉइंट टू पॉइंट बात करने वाला हूं और आप लोगों की भी जिम्मेदारी है कि मेरे साथ रहें। मेरे साथियों, मैं पिछले पाँच दिन से लखनऊ में था और इस दौरान जब एक दिन गोमती नगर जो रेडियो मुख्यालय है, मैं वहाँ गया हुआ था कुछ काम से, ज़रूरी काम से, और मेरे एक भाई हैं उधर, तो मैंने वहाँ पे एक इंटरनल नोटिस देखा और उस नोटिस में ये बोला गया था कि जुलाई में 15 जुलाई से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल स्टार्ट होने हैं, संभावित तिथि उसमें दी गई थी। तो उसको देख के मुझे ये पूरा यकीन है, उसके लिए जो है तैयारी की जा रही है इंटरनल तौर पे ताकि 15 जुलाई से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल करा सकें। तो आप लोग भी अपनी रनिंग स्टार्ट कर दें, मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ इस बात के लिए। और मेरा प्रयास होगा कि मैं पूरी तरीके से अब रिजल्ट पर ही फोकस करूं और आप लोग भी इस बात के लिए एकदम निश्चिंत रहिए। अगर जून में रिजल्ट नहीं आता है, मैं जो बात कह रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए, अगर जून में रिजल्ट नहीं आया तो जुलाई में मैं अपनी तरफ से एक बड़ा आंदोलन शुरू करूंगा और उसके लिए मैं, जैसा कि 10 जून को मैं गया था, मैं इसी प्रकार से एक बड़ा आंदोलन खड़ा करूंगा और मैं खुद उसका नेतृत्व करते हुए लखनऊ चलूंगा भर्ती बोर्ड के सामने और तब तक वहां से वापस नहीं आऊंगा जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है, रिजल्ट के लिए कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता। लेकिन मुझे पता है कि मुझे ये सब नहीं करना पड़ेगा, रिजल्ट 30 जून तक हर हाल में आ जाएगा। अब कई लोगों के मन में कई सारे प्रश्न हैं, उन सब का डाउट मैं दूर करूंगा। लेकिन पहले मैं जो कह रहा हूं रिजल्ट को लेके कि रिजल्ट हर हाल में 30 जून तक आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो हम उसके तीन चार दिन के अंदर एक बड़ा मूवमेंट करेंगे और आप सब लोग की जिम्मेदारी है, आप सब लोग भी जो लोग आ सकते हैं सबको आना पड़ेगा और हम सब लोग केवल और केवल सिंगल मुद्दे बात करेंगे और वो होगा कि रिजल्ट कब आएगा।
मैं बाकी किसी चीज़ से बात नहीं करूंगा, जिस पे फोकस करता हूं केवल उससे बात करूंगा। अभी मेरा जो प्राइम टारगेट है वो केवल और केवल रिजल्ट है और रिजल्ट पे ही मैं बात करूंगा। तो आप सब लोग अपनी रनिंग स्टार्ट कर दें, इतना आप यकीन करें। मैं आपको कह रहा हूं, इस बात के लिए आश्वासन दे रहा हूं आपको कि रिजल्ट हर हाल में जून में आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो प्लान बी मैंने आपको बता दिया और उसके लिए मैं तैयार हूं, आपको भी तैयार होना पड़ेगा। अब कुछ लोग, तथाकथित लोग जो कह रहे थे कि मैं रिजल्ट पे स्टे ले लूंगा 24 तारीख को, या कई सारे लोगों को ये लग रहा था कि ये जो है रिजल्ट इस कोर्ट केस की वजह से नहीं आ रहा है, तो मैं उस पर भी चर्चा करूंगा। और जो लोग ये कह रहे थे कि हम इस भर्ती को फंसा देंगे या स्टे ले लेंगे, उन लोगों के मंसूबे नाकामयाब हो गए, वो लोग बेनकाब हो गए जो झूठ के साथ जाते हैं, चोरी छिपे करके आप कोई चीज़ जाओगे और जब चीज़ें सामने आएंगी तो उस पर सामना करना पड़ेगा और सच का सामना फिर सच से नहीं होता है। यही हाल इसमें भी हुआ है। आज केस की सुनवाई होनी थी, तो रियल बात यह है, जजमेंट आप लोगों ने देखा होगा और नहीं देखा होगा तो मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी। ये है जजमेंट, आप लोगों ने जजमेंट देख लिया। जजमेंट में क्या दिया गया है? जजमेंट में दिया गया है कि आज भर्ती बोर्ड ने ऑन टेबल काउंटर दर्ज कर दिया है और अगली हियरिंग दी गई। कोई ऑर्डर नहीं हुआ, कोई बहस नहीं हुई। हाँ, हम लोग की तरफ से थर्ड पार्टी के रूप में हम लोग इम्प्लीड हुए हैं और उस पर बहुत जल्द आपको परिणाम देखने को मिलेगा। और उसी का कारण है कि आज जिनको ये लग रहा था कि वो भर्ती को फंसा देंगे, वो स्टे ले लेंगे, वो एकदम से बेनकाब हो गए, उनके मंसूबे धरे के धरे रह गए हैं। हालांकि वो कुछ भी कर सकते हैं इसके लिए, उसके लिए मैं तैयार हूँ। और रिजल्ट की बात है तो रिजल्ट आएगा आपका जून में ही आएगा, कोई फंसा नहीं सकता इस भर्ती को। कई लोगों को ये लग रहा है या एक भ्रम फैलाया जा रहा है लोगों में, आप लोगों को, कि रिजल्ट अब इस पुलिस इस कोर्ट केस के अधीन है। तो मेरे दोस्त, रिजल्ट इस कोर्ट केस के अधीन नहीं है। जितने भी कोर्ट केस हुए रिजल्ट सबके अधीन है, लेकिन रिजल्ट नहीं अधीन है, ये भर्ती प्रक्रिया उनके अधीन है। यदि रिजल्ट आ जाएगा और भर्ती प्रक्रिया पर रोक नहीं लगी है, किसी भी किसी भी कोर्ट केस में ये नहीं कहा गया है कि इस भर्ती प्रक्रिया को रोक दिया जाए। भर्ती प्रक्रिया पे कोई सवाल नहीं उठाया, कोई प्रश्न चिन्ह नहीं उठाया गया। भर्ती प्रक्रिया लगातार चलती है और सतत रूप से चलती रहेगी। भर्ती बोर्ड अपने प्रोसेस में है और बहुत जल्द इसका रिजल्ट जारी करेगा। हाँ, जो लोग ये मंशा रख रहे थे, मैंने कभी भी ये नहीं कहा ऑफिशियल तौर पे, सार्वजनिक तौर पे कि मैं भर्ती को फंसा दूंगा। मैंने कहा जो भी परिणाम होगा भर्ती बोर्ड का है उसका मैं सबको, मैं सबका सम्मान करूंगा और सबको सहर्ष स्वीकार करूंगा। मैं आज भी उसी स्थिति में हूं और मैं आज भी कह रहा हूं कि जो भी परिणाम आएगा मैं उसको स्वीकार करूंगा। और भर्ती बोर्ड मैं भी ये चाहता हूं कि बहुत जल्द रिजल्ट जारी करे। अच्छा, जिन लोगों को ये लग रहा था तो आज केस पास ओवर हो गया है और इसका ये नहीं है इसका मतलब कि रिजल्ट नहीं आएगा, रिजल्ट पे रोक नहीं लगी है। इस बात को आप फिर समझिए, किसी भी कोर्ट केस के द्वारा रिजल्ट पे रोक नहीं लगी है। और जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि हम स्टे ले लेंगे या ये रिजल्ट पे स्टे मिल गई है, तो ना स्टे मिली है और ना स्टे मिलेगी।
ये होने नहीं दूंगा मैं। स्टे किसी भी कीमत पे नहीं होगी रिजल्ट पे। मैं इसके लिए एकदम आश्वस्त हूँ और आप लोगों को भी आश्वस्त कर रहा हूँ। जो भी करना पड़ेगा मैं अपने स्तर से हर वो काम करूंगा, हर वो संभव चीज करूंगा ताकि रिजल्ट जल्दी से जल्दी आ सके। बस आप लोग को करना क्या है, आप सब लोग अपनी रनिंग करते रहिए प्रॉपर तरीके से। मेरा आप सबसे यही कहना है कि बहुत ज़्यादा समय नहीं मिलेगा और गर्मी का मौसम होगा तो बड़ा दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को। रिजल्ट आ जाएगा, रनिंग आप लोग अपनी करते रहिए। बाकी जो लोग करने वाले थे वो बेनकाब हो गए और चीज़ें उनको दिखने लगी हैं। ये कोर्ट केस से मैं आपको बता दूं भर्ती प्रभावित नहीं है किसी भी तरीके से। कोई कितना भी झूठ बोल ले, कोई कुछ भी कह दे, लेकिन जो रियलिटी है मैं वो आपको बता रहा हूँ। और आज जो हुई सुनवाई, आज जो बहस हुई, उनकी तरफ से भी तीनों वकील उनके आए हुए थे और मैं कोर्ट के कोर्ट में था जब बहस हुई तो मैं कोर्ट में था। उनके वकील साहब काउंटर पे बहस करना चाह रहे थे, लेकिन उनको बहस करने का समय नहीं दिया गया। आज हम लोग भी इंक्लूड हुए थे, हमारे वकील साहब भी उसमें इंक्लूड हुए और उन्होंने अपना पक्ष को रखा और समय उनको मिल गया है। अगले सप्ताह और एक दो सप्ताह बाद जो है इस पर 8 जुलाई को अगली सुनवाई होनी है। लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि भर्ती में रोक लग गई है। भर्ती अपनी सुचारू रूप से चलती रहेगी और बहुत जल्द प्रोसेस शुरू होगा उसके लिए, ठीक है। और कई दिनों से वीडियो ना आने का कारण था, कई सारे लोग अलग अलग तरीके कमेंट कर रहे थे कि क्या हुआ, कुछ गड़बड़ है या क्या। तो मैं बता दूं चीज़ें एकदम व्यवस्थित तरीके से चल रही थी और मैं थोड़ा सा एक सीक्रेट मिशन पे था और सीक्रेट मिशन पे होने के तहत मैं वीडियो नहीं ला पा रहा था। मैं लगातार काम कर रहा था और उस काम का सकारात्मक परिणाम आज मुझे दिखा। आज मैं बहुत सुखद स्थिति में हूँ और मेरे साथ सारे डिप्लोमा वाले भाई भी सुखद स्थिति में हैं। आप सब लोग बहुत खुश होंगे, बहुत प्रसन्न होंगे सब लोग। और मैं यही कह रहा हूँ कि आप सब लोग प्रॉपर तरीके से मेहनत करते रहिए, अपनी प्रॉपर तरीके से मेहनत करते रहिए। इधर से मैं डिप्लोमा वालों को भी आश्वस्त करता हूँ और सारे भाइयों को, चाहे वो असिस्टेंट ऑपरेटर वाले हों, चाहे कर्मशाला कर्मचारी वाले, मैं आपके साथ किसी भी कीमत पे गलत नहीं होने दूंगा। रिजल्ट की जिम्मेदारी मेरी है, मैं किसी को भी फंसाने नहीं दूंगा। किसी की इतनी औकात नहीं जो आपका रिजल्ट फंसा दे। और जो मुझे बदनाम किया जा रहा है कि मैं रिजल्ट फंसा रहा हूं, तो वो आप लोग देख रहे होंगे। मैं किसी भी कीमत पे रिजल्ट को लाऊंगा और हर प्रयास जो मेरी तरफ से हो सकता है मैं हर संभव प्रयास करूंगा अगर आप लोग साथ रहे। पहली बात तो रिजल्ट जून में आ ही जाना है, अगर नहीं आता है तो मैं आपके साथ चलूंगा और भर्ती बोर्ड से जो भी चीज़ें, जब तक कि हमें प्रॉपर आश्वासन नहीं है तो रिजल्ट नहीं आता या रिजल्ट का प्रॉपर आश्वासन डेट नहीं मिल जाती आप लोगों के सामने, तब तक मैं वहां से नहीं हटूंगा। लेकिन जिम्मेदारी यह है, समर्थन आपका मिलना चाहिए। सब लोग जब साथ रहेंगे तभी चीजें संभव होंगी, ठीक है। और अब जो है आपको लगातार जानकारी मिलती रहेगी। और कई सारे लोग कह रहे थे कि कट ऑफ का वीडियो आना चाहिए, तो हेड ऑपरेटर की कट ऑफ का, केवल डिप्लोमा की कट ऑफ का वीडियो बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। अभी तक जो रिस्पॉन्स हुए हैं वो करीब साढ़े आठ सौ बच्चों ने रिस्पॉन्स किया हुआ है और इसमें से भी फिल्टर लगेगा तो लगभग सत्तर अस्सी बच्चे फर्जी तरीके से मतलब चीज़ें अपलोड किए हुए हैं, कुछ ना डिप्लोमा की जगह कुछ और अपलोड कर दिया है। तो उन सब लोगों को हम जो है कंसीडर नहीं करेंगे। और जिन लोगों को, कुछ लोगों ने डाटा मुझे पर्सनली भेज दिया है, मैंने उनको भी कंसीडर कर लिया है। कुल मिला के वही लगभग साढ़े छः सौ या सात सौ बच्चे आप मान के चलिए, सात सौ लोग ही अपीयर होंगे। और अगर अभी ये हालत है तो आप समझ सकते हैं अब ऐसा दौर नहीं बचा है कि कोई बच्चा मेरे से ना जुड़ा हो। डिप्लोमा वाला बच्चा भले ही उसके एक सौ अड़तीस नंबर और एक सौ चालीस प्रश्न भी सही होंगे, वो भी मेरे साथ जुड़ा हुआ है और सौ प्रश्न वाला भी जुड़ा हुआ है। लोग जान रहे हैं जिनका cut off, sectional cut off clear है, वो सब लोग मोस्टली मुझसे जुड़ गए। मैं ऐसा मान के चलता हूँ कि चार पाँच सौ बच्चे होंगे जो मुझसे नहीं जुड़े होंगे या मतलब जुड़ना नहीं चाह रहे होंगे, बाकी सब लोग मुझसे जुड़ गए हैं और उनको जोड़ भी लोगे तो भी मैं कह रहा हूँ बहुत आसानी से कट ऑफ जो है मैं आपके साथ डिस्क्राइब मुझे दिखाऊंगा और वो एकदम रियल कट ऑफ होने वाला है। एक दो परसेंट इधर उधर हो सकता है, लेकिन वो एकदम वास्तविक कट ऑफ आपका होगा। ठीक है, तो किसी को भी परेशान नहीं होना है, किसी को भी एकदम डिमोटिव-, डिमोटिवेट नहीं होना है। अगर किसी को भी डिमोटिवेशन लगता है, आप मुझे फ़ोन करिए, कॉल करिए, मैसेज करिए, आपके अंदर ऊर्जा का पावर हाउस बना दूंगा मैं, मोटिवेशन का पावर हाउस आपके अंदर आ जाएगा। एकदम आपको घबराने की जरूरत नहीं है, एकदम आपको डरने की जरूरत नहीं है। रिजल्ट आपका आएगा और बहुत जल्द आएगा। आप लोग जो इंतजार कर रहे हैं, कई सारे लोग के वजह से लगातार देखता हूँ और मैं रिप्लाई नहीं दे पा रहा था उन लोगों को। आज मैं सबके लिए, आज भी मैं घर नहीं पहुँचा हूँ, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, इसीलिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग परेशान ना हो। मैं आपकी परेशानी को समझ सकता हूँ, इतने सारे मैसेज मेरे पास आते हैं, मैं उनका जवाब नहीं दे पाता हूँ। बहुत सारी कॉल डेली पचास से चालीस पचास कॉल आती हैं और दो ढाई सौ मैसेज आते हैं रिजल्ट को लेके। तो आप लोगों को एकदम परेशान नहीं होना है। तीस जून तक आप इंतजार कर लें, अगर रिजल्ट नहीं आया तो तीन चार पाँच में किसी भी दिन मैं एक बड़े आंदोलन के लिए आप लोगों को तैयार करूंगा और आप सब लोग चलेंगे। और उस दिन मैं इस बात के लिए आश्वासन लेकर ही आऊंगा, डीजीपी साहब से सिंगल मांग होगी हमारी, डिप्लोमा बीटेक का कोई काम नहीं होगा, केवल सिंगल मांग होगी और वो मांग होगी रिजल्ट घोषित करने की। सबसे पहला टारगेट जो इसमें हमारा है, और आप जानते हैं इस बात को भली भांति, अगर मैं टारगेट सेट करूंगा तो उसे अचीव भी करूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी हो जाती है और अभी तक मैंने किया भी है और आज भी करूंगा। और बाकी यहाँ से लोगों को जो चीजें हो गई हैं आप समझ गए हैं। और मेरे साथी जो लोग अभी भी बैठ के तमाशा देख रहे हैं तो उन्होंने देखा है कि जहां जहां डिप्लोमा का पक्ष रखा गया है वहां वहां डिप्लोमा मजबूती के साथ जीता है और मजबूती के साथ आगे बढ़ा है। अगर अभी भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आपको तीन परिणाम आपके सामने आए। इलाहाबाद में हाई हम लोगों ने कोर्ट केस किया, उसका परिणाम आपके पक्ष में आया, उसके आपने देखा उसके रिएक्शन में बीटेक वालों ने केस किया, उसको भी हम लोगों ने एक तरीके से डिस्क्लोज करा दिया। उसके अलावा इन लोगों ने यहाँ केस किया, दो सुनवाई चुपचाप करा ले गए, तीसरी सुनवाई जैसे ही हम लोग पहुंचे तो परिणाम आपके सामने है। हकीकत यह है कि जो दो परिणाम में आ रहा था कि जोरदार बहस करेगी, आज बोलने का मौका नहीं मिला उनके वकील को, वो बोल नहीं पाए आज। और अपनी तरफ से भी दो वकील थे, दूसरा वाला सरप्राइज था। कुछ लोग बैठे हुए थे, उनको ये लगा कि वो कह रहे थे आनंद ने तो एक वकील किया हुआ था, तो मैंने उनको ना देखते हुए से बस बोला था कि नहीं, एक का दूना दो हो जाता है, एक से दो हो जाते हैं कई बार गलती से। तो अपनी तरफ से भी दो वकील आज खड़े हुए थे और एक जो वकील हैं वो बहुत सीनियर वकील हैं, लगभग उनको 35 ईयर का एक्सपीरियंस है कोर्ट में बहस करने का। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कितने सीनियर वकील और कितने कित, कब से लड़ रहे हैं और कितना बेहतरीन ढंग से लड़ते हैं। ठीक है, उसी का ये परिणाम है कि आप लोग साथ सफलतापूर्वक इम्प्लीड हो गए और आप लोग जो है अगली हियरिंग मिल गया आपको समय और अब जो है हमारी तरफ से चीज़ें सकारात्मक तरीके से चलेंगी। और मेरी जिम्मेदारी है कि एक एक सीट केवल और केवल डिप्लोमा के लिए सुरक्षित थी, सुरक्षित है और सुरक्षित रहेगी। और रिजल्ट के लिए आज का पूरा वीडियो केवल और केवल रिजल्ट ओरिएंटेड है। मैंने शुरू से लेकर लास्ट तक मैं रिजल्ट पर ही बात कर रहा हूं और मैं फिर इस बात को कह रहा हूं कि रिजल्ट किसी भी कीमत पे 30 जून तक आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो 5 जून से पह, 5 जुलाई से पहले पहले हम एक बड़ा मूवमेंट खड़ा करेंगे और हम लोग चलेंगे भर्ती बोर्ड। उसके लिए जो भी करना पड़ेगा मैं तैयार हूं। क्या आप तैयार हैं? अगर आप तैयार हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और टेलीग्राम और व्हाट्सअप दोनों जगह आप लोग जुड़ें। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप उससे जुड़िए। आप असिस्टेंट वाले हैं तो भी, कर्मशाला कर्मचारी वाले हैं तो भी आप लोग जुड़िए। हम लोग रिजल्ट के लिए एक बड़ी मुहिम चलाना चाहते हैं, उसके लिए बड़े स्तर से हम लोग फिजिकल तौर पे उतरेंगे। जब तक आप मैदान में नहीं उतरेंगे फिजिकल तौर पे, तब तक चीज़ें आपके पक्ष में नहीं आएंगी। और मैं इसके लिए तैयार हूँ। एक बड़ा आंदोलन, जैसे इस बार पाँच सात सौ लोग आप गए थे और पूरा लखनऊ हिल गया था, सब लोग हरकत में थे। इस बार भी उससे बड़ा मूवमेंट मैं खड़ा करूंगा। आप लोगों के सपोर्ट से, आप लोगों के सहयोग से ही ये संभव है। और आप सब लोग अगर वास्तव में चाहते हो रिजल्ट आना चाहिए तो इस वीडियो को इतना शेयर करिए कि 30 जून के बाद, 30 जून तक रिजल्ट आ जाए और हम लोग को भर्ती बोर्ड जाने की नौबत ही ना आए। क्योंकि कहीं ना कहीं ये मेरे ऊपर आरोप लग रहा है और मैं अपने ऊपर कोई भी आरोप नहीं लगने दूंगा। रिजल्ट को लेकर तो कतई नहीं लगने दूंगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, आपकी आंखों में आंखें डाल के ये बात कह रहा हूं कि रिजल्ट के लिए जो भी संभव बन सकेगा आनंद कुमार वो हर संभव प्रयास करेगा। उसके लिए अगर लखनऊ चलना पड़ेगा, 10 बार भी चलना पड़ेगा, 10 बार भी चलूंगा। अगर अनशन करना पड़ेगा तो मैं अनशन भी करूंगा उसके लिए। मैं कतई पीछे नहीं हटने वाला हूं। और मैं जो कमिटमेंट कर देता हूं, आप लोग भी भली भांति जानते हैं, मैंने जो भी बीड़ा उठाया है उसे पूरा करके दिया है। हाल में तो रिजल्ट की बात है, हर हाल में रिजल्ट आएगा। इसके लिए मुझे जो भी करना पड़ेगा मैं करूंगा मेरे दोस्त। ठीक है, आज के लिए इतना ही। एक प्रॉपर जानकारी कट ऑफ के साथ और बाकी चीजों पे बहुत जल्द आपके साथ आएगी कल या परसों में। उसके लिए आप लोग तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए और रनिंग पूरी शिद्दत के साथ, पूरी शिद्दत के साथ आप लोग रनिंग करते रहिए।
मैं ये बात आपको कहूँगा, ठीक है। और अंत में मैं इतना ही कहूँगा कि मैं किसी के साथ गलत नहीं होने दूंगा, चाहे वो असिस्टेंट वाले हों, चाहे वो कर्मचारी कर्मचारी वाले हों, और चाहे वो डिप्लोमा वाले भाई हों हमारे, मैं किसी के साथ गलत नहीं होने दूंगा। मैं आपकी आंखों में आंखें डाल के ये कह रहा हूं, और ये मैं तब कह पा रहा हूं जब आप लोगों का प्यार और आप लोगों का समर्थन मेरे साथ है, इस हिसाब से मैं कह पा रहा हूं। और मैं आपसे फिर वही कहूंगा कि वीडियो को शेयर करें ज़्यादा लोगों तक, ताकि लोग जुड़े। और अगर हमें ज़रूरत पड़ी, पहले तो मुझे अस्वस्थ है, अस्वस्थ इस बात के लिए मैं खुद से अस्वस्थ हूँ, और मैं माननीय मुख्यमंत्री जी और पुलिस भर्ती डीजीपी साहब से इस बात के लिए अनुरोध करता हूँ, निवेदन करता हूँ मेरी तरफ से कि रिजल्ट बहुत जल्द आना चाहिए और घोषित कर दीजिए। बच्चे बहुत परेशान हैं, इनकी परेशानी को समझिए। आज मैंने दो बच्चों को जनता दरबार में भी भेजा था, वो लोग उधर भी एप्लीकेशन दे के आए हैं। और आप लोगों में भी अगर कोई है तो कुछ मूवमेंट मैं शुरू कर रहा हूँ लगातार छोटे स्तर पे, आप लोग जाना चाहें तो आप लोग भी भर्ती बोर्ड जा सकते हैं। और जो जाना चाहें एप्लीकेशन वगैरह लेना हो तो मेरे पास आप मुझे मैसेज करें, मैं आपको एप्लीकेशन वगैरह मिल जाएगा और आप भर्ती बोर्ड चले जाइए और आप विज्ञापन उसके लिए ज्ञापन दे के आइए। मैंने आज जनता दरबार में दो बच्चों को भेजा था, वो वहाँ ज्ञापन दे के आए हैं और जल्द ही आश्वासन मिला है कि जल्द रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है मेरे दोस्त, तो अभी के लिए इतना ही और आप लोग ध्यान रखिए। Thank you.